Tripura-Nagaland और Meghalaya के चुनाव के नतीजों की स्थिति अब लगभग साफ हो चुकी है। त्रिपुरा और नागालैंड में BJP गठबंधन की सरकार आनी तय मानी जा रही है। वहीं Meghalaya में npp सबसे बड़ी पार्टी के रूप में सामने आई। पूर्वोत्तर भारत के राज्य त्रिपुरा, Meghalaya और नागालैंड के विधानसभा चुनाव की मतगणना जारी है। काउंटिंग में स्थिति लगभग साफ हो चुकी है। नागालैंड में BJP npp गठबंधन को बहुमत मिल चुका है। वहीं त्रिपुरा के रुझानों में भी BJP को बहुमत मिल गया है। वहीं Meghalaya के रुझानों में npp सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। पीएम मोदी शाम सात बजे BJP मुख्यालय जाएंगे और तीन राज्यों में मिली जीत पर जनता को धन्यवाद और कार्यकर्ताओं को बधाई देंगे। नतीजों और रुझानों को लेकर BJP ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के पूर्वोत्तर में शांति और विकास के एजेंडे की सराहना की। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने कहा कि क्षेत्र के लोगों ने पहली बार देखा है कि केंद्र ने क्षेत्र में शांति और विकास लाने के लिए कितनी बारीकी और ईमानदारी से काम किया है, चाहे वह राजमार्ग बनाने जैसी बड़ी परियोजनाएं हों या उन्हें पेयजल, मुफ्त राशन और बिजली जैसी बुनियादी सुविधाएं प्रदान करना हो। उन्होंने कहा कि केंद्र और पूर्वोत्तर के बीच पहले एक व्यापक अंतर था, लेकिन मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने दूरियों को खत्म कर दिया है। रिजिजू ने कहा कि त्रिपुरा के लोगों ने देखा है कि कैसे भाजपा ने पुरानी समस्याओं को हल करके उनसे किए गए अपने वादों को पूरा करने के लिए काम किया है। भाजपा महासचिव तरुण चुग ने त्रिपुरा एवं Meghalaya के शुरुआती नतीजों में भाजपा की शानदार बढ़त पर खुशी जताई और कहा कि पूर्वोत्तर में भाजपा प्रचंड जीत की ओर अग्रसर होते हुए कांग्रेस का सफाया करने जा रही है। हालांकि Meghalaya में भाजपा का प्रदर्शन उम्मीद के मुताबिक नहीं दिख रहा है, क्योंकि वह पहली बार सभी साठ सीटों पर चुनाव लड़ने के बाद केवल तीन सीटों पर आगे है। लेकिन आपको बता दें कि Meghalaya सीट पर चिराग पासवान का दमखम देखने को मिला। चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास ने यहां पर इतिहास रचने का काम किया है। नागालैंड में हुए विधानसभा चुनाव में चिराग की पार्टी ने एक सीट पर जीत हासिल कर ली है। इस तरह बिहार से बाहर लोजपा रामविलास को जीत दिलाने का चिराग का सपना पूरा हो गया है। लोजपा रामविलास ने पुगोबोटो सीट से सुखतो ए सेमा की जीत के साथ खाता खोलने का काम किया है। आपको बता दें कि बिहार की जिन तीन पार्टियों ने नागालैंड में उम्मीदवार उतारा था, उसमें अब तक सिर्फ चिराग की पार्टी ही जीती है। शेष दोनों दल यानी जनता दल यूनाइटेड और राजद को अब तक वहां कोई सफलता नहीं मिली है। पुगोबोटो सीट पर चिराग की पार्टी के उम्मीदवार सुखतो ए सेमा ने बावन दशमलव आठ फीसदी वोट हासिल किया। वहीं उनके मुकाबले npp के वाई विखेहो सू को सिर्फ सैतालीस दशमलव पाँच फीसदी वोट आया। इस तरह चिराग की पार्टी ने पुगोबोटो में साढ़े आठ सौ वोटों के अंतर से जीत हासिल की है।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।